गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि हम लोग का ट्रिग्नोमेट्री का बहुत सारे पार्ट अभी तक ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। अब उसी में अब एक नया कॉन्सेप्ट एक अभी बचा हुआ है MAXIMA MINIMA का, ठीक है। तो आज से हम लोग MAXIMA एंड MINIMA पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। आइए शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि MAXIMA एंड MINIMA होता क्या है, ठीक है। जैसा कि आप लोग को मैंने शुरुआत में बता रखा है कि ट्रिग्नोमेट्री में छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं। कौन-कौन से? एक होता है sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ठीक है। तो अब इन्हीं sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ये जो छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, इनकी कुछ ना कुछ मैक्सिमम वैल्यू और कुछ ना कुछ मिनिमम वैल्यू होती है, ठीक है। तो इनकी क्या मैक्सिमम वैल्यू होती है, क्या मिनिमम वैल्यू होती है, यही मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। फिर इसके ऊपर हम लोग क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम लोग इसको MAXIMA MINIMA को दो तीन पार्ट में कवर करेंगे। आज पहला पार्ट मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, ठीक है। अभी इसके और भी वीडियोज़ आएंगे, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले MAXIMA और MINIMA होता क्या है ये मैं आपको बता दूँ, ठीक है। जैसे कि आप लोग की भी एक मैक्सिमम लिमिट होती है, हर एक इंसान की एक मैक्सिमम बारह बारह घंटे पढ़ सकते हैं, तो ये आपकी क्या हो गई, मैक्सिमम लिमिट हो गई। और मिनिमम लिमिट क्या हो गई कि पढ़िए ही ना, दिन भर फेसबुक देखिए, व्हाट्सअप देखिए, टिकटॉक देखिए, तो ये क्या हो गई आपकी मिनिमम लिमिट हो गई, ठीक है। तो इसी तरीके से आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की भी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू होती है, वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसा कि आप लोग का सबसे पहला ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आता है साइन थीटा, ठीक है। तो साइन थीटा की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो क्या होती है, प्लस वन, मिनिमम क्या होती है, माइनस वन, ठीक है। ये आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, क्लियर है, ठीक है। इसी के ऊपर अभी क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इसी तरह अगर मैं साइन का पावर दो कर दूँ, मतलब साइन का स्क्वायर कर दूँ, ठीक है। अगर साइन का स्क्वायर कर दूँ तब भी वन का स्क्वायर वन ही होगा, लेकिन जब माइनस वन का स्क्वायर करूँगा तो वो वन हो जाएगा, तो इसलिए माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, इसका मतलब वो तो मैक्सिमम हो जाएगी, लेकिन हमें चाहिए क्या, मिनिमम, तो मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो, ठीक है। तो साइन थीटा की तो maximum value plus one minus one होगी, लेकिन साइन स्क्वायर थीटा की मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन होगी और मिनिमम ज़ीरो होगी, ठीक है। इसी तरह साइन क्यूब थीटा की मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन होगी, मिनिमम माइनस वन होगी, ठीक है। तो यहाँ से एक कंक्लूजन निकल के आया। क्या कंक्लूजन निकल के आया कि जब साइन की पावर ऑड है, जैसे यहाँ पावर एक है, यहाँ पावर तीन है, ठीक है, जब पावर ऑड है तो मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन होगी, मिनिमम माइनस वन होगी, ठीक है। और जब साइन की पावर इवन है, जब साइन की पावर क्या है, इवन है, ठीक है, तो मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन है और मिनिमम ज़ीरो है, क्लियर है, ठीक है। इसी तरह हम लोग कॉस में भी देख लेते हैं। कॉस थीटा में भी maximum value plus one, minimum minus one, cos square theta की maximum plus one minimum zero, cos cube theta की maximum plus one minimum minus one. इसमें वही चीज़ है कि ठीक है, क्या कि अगर पावर इवन, अगर पावर ऑड होगी तो साइन और कॉस दोनों में ये याद रखिएगा कि साइन और कॉस की पावर अगर मैक्सिमम अगर ऑड होगी तो मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन होगी, मिनिमम माइनस वन होगी। इसी तरह साइन स्क्वायर थीटा या कॉस स्क्वायर थीटा की पावर इवन होगी, साइन थीटा कॉस थीटा की पावर क्या होगी, इवन होगी, तो मैक्सिमम प्लस वन होगी, मिनिमम माइनस वन। बस आपको ये ध्यान रखना, पावर ऑड है तो plus one minus one, power even है तो प्लस वन और ज़ीरो, ठीक है। इसी तरह टेन में आ जाते हैं, ठीक है। टेन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू प्लस इनफाइनाइट होती है, मिनिमम माइनस इनफाइनाइट, ठीक है। इसी तरह टेन स्क्वायर थीटा की maximum plus infinite minimum zero, ठीक है। क्योंकि यहाँ माइनस इनफाइनाइट का अगर स्क्वायर करेंगे तो प्लस इनफाइनाइट आ जाएगा, जो कि पॉसिबल है नहीं, इसलिए क्या लेंगे हम, ज़ीरो लेंगे, ठीक है। इसी तरह कॉट थीटा, कॉट थीटा की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, प्लस इनफाइनाइट और माइनस इनफाइनाइट, ठीक है। और कॉट स्क्वायर थीटा की प्लस इनफाइनाइट और ज़ीरो। अब इसमें भी आपको वही चीज़ याद रखनी है कि, ठीक है, क्या ध्यान रखना है कि टेन और कॉट की पावर अगर ऑड है, टेन और कॉट की पावर अगर ऑड है तो maximum value plus infinite minimum minus infinite, और टेन और कॉट की पावर अगर इवन है तो मैक्सिमम प्लस इनफाइनाइट और मिनिमम, मिनिमम क्या होगी, ज़ीरो होगी। क्लियर है सबको, ठीक है। इसी तरह सेक और कॉसेक में देख लेते हैं, तो सेक थीटा और कॉसेक थीटा में भी वही चीज़ है कि सेक थीटा की अगर यहाँ पावर एक है, सेक थीटा की पावर अगर एक है, ठीक है, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, plus infinite minimum minus infinite, ठीक है। इसी तरह सेक, सेक स्क्वायर थीटा मतलब पावर टू कर दें तो मैक्सिमम प्लस इनफाइनाइट होगी और मिनिमम प्लस वन होगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि यहाँ ज़ीरो होना चाहिए, नहीं ज़ीरो नहीं होता है, क्या होती है, प्लस वन होती है मिनिमम। क्लियर है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, ठीक। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। हाँ, और इसी तरह कॉसेक थीटे में भी, कॉसेक थीटा में मैक्सिमम वैल्यू प्लस इनफाइनाइट और मिनिमम माइनस इनफाइनाइट, और कॉसेक स्क्वायर थीटा की भी मैक्सिमम इनफाइनाइट और मिनिमम प्लस वन। क्लियर है, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि ज़ीरो क्यों नहीं लिखे हैं, ज़ीरो इसलिए नहीं लिखे हैं क्योंकि आप सेक और कॉसेक का टेबल उठा के देख लीजिएगा, आप देख लीजिएगा सेक थीटा और कॉसेक थीटा कभी भी ज़ीरो के फॉर्म में नहीं होते हैं, ठीक है। तो आपको चलिए मैं एक बार आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ, ठीक है। साइन और कॉस की पावर अगर ऑड है तो plus one minus one, sine और कॉस की पावर अगर इवन है तो प्लस वन और ज़ीरो, ठीक है। टेन और कॉट की पावर अगर ऑड है तो plus infinite minus infinite, tan और कॉट की पावर अगर इवन है तो प्लस इनफाइनाइट और ज़ीरो, ये ध्यान रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। सेक और कॉसेक की पावर अगर ऑड है तो प्लस इनफाइनाइट और माइनस इनफाइनाइट, सेक और कॉसेक की पावर अगर इवन है तो इनफाइनाइट और वन, ज़ीरो नहीं होगा वन होगा। क्लियर है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए अगर अब हम लोग अगली स्लाइड पर चलते हैं। यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ध्यान से इसको याद रखिएगा हमेशा, कभी-कभी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, लोगों को पता नहीं रहता है, ठीक है। लिखा हुआ है कि सेक थीटा कॉसेक थीटा की वैल्यू माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट के बीच कुछ भी हो सकती है, ठीक है। केवल ये सेक और कॉसेक के लिए मैं बता रहा हूँ और किसी के लिए नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। सेक और कॉसेक थीटा की वैल्यू माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट के बीच कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो पहला फैक्ट तो आपको ये ध्यान रखना है। लेकिन देखिए अगले फैक्ट में लेकिन करके कुछ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, लेकिन माइनस वन और प्लस वन के बीच नहीं हो सकती है, ठीक है।
जबकि माइनस वन और वन हो सकती है। कहने का मतलब ये है सेक थीटा की वैल्यू माइनस वन हो सकती है, कॉसेक थीटा की value minus one plus one हो सकती है, ठीक है। लेकिन सेक थीटा और सेक थीटा और कॉसेक थीटा की वैल्यू माइनस इनफाइनाइट और प्लस इनफाइनाइट के बीच भी कुछ भी हो सकती है, लेकिन सेक थीटा की वैल्यू माइनस वन और प्लस वन के बीच नहीं हो सकती। इसका मतलब समझे, इसका मतलब ये हुआ कि सेक थीटा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव नहीं हो सकती है, सेक थीटा की वैल्यू थ्री बाई फोर नहीं हो सकती है, सेक थीटा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नहीं हो सकती है, सेक थीटा की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये सारी जो मैंने अभी के बीच में नहीं हो सकती है, माइनस वन हो सकती है, प्लस वन हो सकती है, माइनस वन और प्लस वन के बीच का ये जो गैप है, इस गैप में जितनी भी वैल्यूज़ आएंगी वो कभी भी सेक थीटा और कॉसेक थीटा की वैल्यू नहीं हो सकती। कोई कहे सेक थीटा की वैल्यू पाँच हो सकती है, हाँ हो सकती है। कोई कहे सेक थीटा की वैल्यू और कॉसेक थीटा की वैल्यू माइनस दस हो सकती है, हाँ हो सकती है। लेकिन अगर कोई कहे सेक थीटा और कॉसेक थीटा की वैल्यू माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर हो सकती, नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर जो आ रहा है वो माइनस वन और प्लस वन के बीच आ रहा है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, सेक थीटा कॉसेक थीटा की value minus infinite plus infinite के बीच कुछ भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन माइनस वन प्लस वन के बीच नहीं हो सकती है, जबकि माइनस वन और वन हो सकती है, ठीक है। इसी के ऊपर मैंने एक क्वेश्चन लिया हुआ है, क्या लिया हुआ है, कह रहा है कि विच वन इज़ इनकरेक्ट, ठीक है, इसमें से कौन सा गलत है, सही नहीं पहचानना है, क्या गलत, ठीक है। पहला है साइन थीटा नौ बटे दस, साइन थीटा की वैल्यू क्या नौ बटे दस नहीं हो सकती है, क्या ये इनकरेक्ट है? नहीं, ये तो करेक्ट है भाई। साइन थीटा नौ बटे दस हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि मैंने कहा है कि साइन थीटा की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच होती है। साइन थीटा की मिनिमम वैल्यू माइनस वन होती है, मैक्सिमम प्लस वन होती है, और नौ बटे दस तो माइनस वन प्लस वन के बीच आता है, इसका मतलब ये हो सकती है, ठीक है। अगला देखते हैं, कॉसेक थीटा की वैल्यू नौ हो सकती है, हाँ हो सकती है, क्योंकि कॉसेक थीटा भी माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट के बीच में आता है, इसका मतलब नौ हो सकती है, ये भी सही है। सेक थीटा की वैल्यू वन बाई टू हो सकती है। अब ये देखते हैं, सेक थीटा की वैल्यू वन बाई टू नहीं हो सकती है। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि जो सेक थीटा है वो माइनस वन और प्लस वन के बीच आ रहा है, और वन बाई टू भी माइनस वन और प्लस वन के बीच आता है, इसका मतलब सेक थीटा की वैल्यू वन बाई टू नहीं हो सकती है, ठीक है। टेन थीटा की वैल्यू नौ सौ पचानवे हो सकती है, हाँ हो सकती। क्यों हो सकती? क्योंकि टेन थीटा भी हमारा माइनस इनफाइनाइट और प्लस इनफाइनाइट के बी नौ सौ पचानवे हमारा माइनस इनफाइनाइट और प्लस इनफाइनाइट के बीच आ रहा है, ठीक है। तो बताइए इसमें से कौन सा गलत है? इसमें से आपका थर्ड वाला ऑप्शन गलत है, क्योंकि हमने अभी अभी आपको बताया है कि सेक थीटा की वैल्यू माइनस वन और प्लस वन के बीच में नहीं हो सकती है, उसके अलावा कुछ भी हो सकती है। क्लियर है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगली स्लाइड पर।
के क्वेश्चन आते हैं, जैसे आपसे पूछ लिया टेन प्लस साइन थीटा, ऐसे क्वेश्चन लिख देगा, कहेगा टेन प्लस साइन थीटा की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो अब हम लोग कैसे देखेंगे, अभी हम लोग टेन को नहीं देखेंगे, अभी हम लोग साइन थीटा को देखेंगे। आप खुद बताइए, साइन थीटा की मैंने दो वैल्यू अभी अभी आपको बताई है, मैक्सिमम मिनिमम, क्या क्या बताइए, एक माइनस वन और एक प्लस वन, ठीक है। तो एक बार साइन थीटा की जगह यहाँ माइनस वन रख लीजिए, एक बार प्लस वन रख लीजिए, ठीक है। और उसके बाद क्या करिए, दस में से एक गया नौ, दस में एक जोड़ा ग्यारह, तो बताइए नौ ग्यारह में बड़ा कौन है, ग्यारह। तो जो बड़ा होगा वो बड़ा हो मैक्सिमम होगा, जो छोटा होगा वो मिनिमम हो गया, ठीक है। अब ऐसा हमेशा ध्यान ये रखिएगा कि कभी ऐसा ना सोचिएगा कि यहाँ पे जो आ, मतलब मैक्सिमम वैल्यू रखने पे मैक्सिमम मान ही आएगा, मिनिमम वैल्यू रखने पे मिनिमम ही आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। कभी कभी मैक्सिमम वैल्यू रखने पे मिनिमम आ जाता है, मिनिमम रखने पे मैक्सिमम आ जाता है। आपके फाइनल आंसर पर डिपेंड करता है। अगर फाइनल में नंबर है जो बड़ा है वो बड़ा, जो छोटा है वो छोटा है, ठीक है। इसी तरह टेन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू निकालने जा रहे हैं। हमने कॉस थीटा की भी दो वैल्यू बताई थी, क्या क्या, माइनस वन और प्लस वन, ठीक है। तो टेन में माइनस वन को माइनस वन करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो दस में एक जोड़ा ग्यारह, दस माइनस एक नौ, तो कौन बड़ा है, ग्यारह बड़ा, इसका मतलब ये मैक्सिमम ये मिनिमम, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है ten plus sine square theta की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। आपको मैंने बताया कि साइन स्क्वायर थीटा की भी दो वैल्यू होती है, एक मैक्सिमम होती है प्लस वन, मिनिमम होती है ज़ीरो, चार्ट में लिखवाया है, ठीक है। तो यहाँ ज़ीरो वन लिख लीजिए, तो टेन में ज़ीरो जोड़ा दस आ गया, दस में एक जोड़ा ग्यारह, तो कौन बढ़ा, ग्यारह, ग्यारह मैक्सिमम हो गया, दस मिनिमम हो गया, ठीक है। इसी तरह ten minus cos square theta, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा की भी हमने दो वैल्यू बताई है, एक वन बताइए, क्या बताइए, ज़ीरो बताइए। तो जब यहाँ वन रखेंगे तो दस माइनस एक नौ, ठीक है, ये माइनस का साइन है, थोड़ा गड़बड़ हो गया, ठीक है, दस माइनस ज़ीरो दस, ठीक है, तो दस याद होना चाहिए, जो हमने चार्ट वहाँ बनवाया अभी शुरुआत में, बस वो याद होना चाहिए, आपसे क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे, क्लियर है, ठीक है। चलिए आइए अगले टाइप का क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। कभी कभी आपको इस टाइप का एक्सप्रेशन दिया रहेगा। अब ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ वो आपको मुँह ज़बानी याद होनी चाहिए, ठीक है। कभी कभी आपको इस टाइप का एक्सप्रेशन दिया जाएगा और कहा जाएगा कि इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो अब इसको कैसे करेंगे, देखिए यहाँ लिखा हुआ a sine square theta plus b cos square theta, ठीक है। कह रहा है इस एक्सप्रेशन की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो कभी भी सेम टू सेम, अब ये एक्सप्रेशन आपको याद होना चाहिए, ठीक है। कभी भी सेम टू सेम आपको a sine square theta plus b cos square theta type का एक्सप्रेशन दिखे तो आपको अगर मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू पूछी जाए तो इसके लिए आज के बाद से आप याद कर लीजिए कि जो बड़ा वो बड़ा, जो छोटा वो छोटा। इसका मतलब क्या कि जैसे मान लीजिए ए साइन स्क्वायर थीटा और बी कॉस स्क्वायर थीटा में ए बड़ा है और बी छोटा है, ठीक है, तो मैक्सिमम हो गया ए, बी मिनिमम हो गया बी, या बी बड़ा है ए छोटा है तो मैक्सिमम हो गया बी, मिनिमम हो गया ए, क्लियर है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि कभी भी a sine square theta plus b cos square theta type का एक्सप्रेशन है तो जो कोफिशिएंट बड़ा वो मैक्सिमम, जो कोफिशिएंट छोटा वो मिनिमम, कोफिशिएंट का मतलब गुणांक। अब देखिए इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है ten sine square theta plus fifteen cos square theta की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो बताइए दस और पंद्रह में कौन बड़ा है। सबसे पहले ये देखिए ये a sine square theta plus b cos square theta जैसा दिख रहा है, ठीक है। तो बताइए बड़ा कौन है, बड़ा पंद्रह है और छोटा कौन है, दस, ठीक है। तो मैक्सिमम हो गई पंद्रह, मिनिमम हो गई दस। इसी तरह अगला क्वेश्चन पंद्रह साइन स्क्वायर थीटा सत्ताईस कॉस स्क्वायर थीटा, ये भी वैसा ही है a sine square theta plus b cos square theta type का, ठीक है। तो मैक्सिमम हो गई सत्ताईस, मिनिमम हो गई पंद्रह, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में कह रहा है two sine square theta minimum हो गई दो, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कह रहा है पंद्रह साइन स्क्वायर थीटा माइनस तेईस कॉस स्क्वायर थीटा की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले कुछ लोग सो कह रहे हैं यहाँ बीच में तो माइनस लग गया, लग गया तो क्या हुआ, बीच में प्लस लगा के ब्रैकेट में क्या लगा दो, माइनस लगा दो, ठीक है। अब बताइए इसको हम क्या पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं पंद्रह sine square theta plus minus तेईस कॉस स्क्वायर थीटा। तो बताइए पंद्रह और माइनस तेईस में कौन बड़ा है, पंद्रह, तो मैक्सिमम हो गई पंद्रह, मिनिमम हो गई माइनस तेईस। क्लियर है सबको, ठीक है। चलिए अगले स्लाइड पे चलते हैं, ठीक है। अगले स्लाइड में देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है माइनस ग्यारह साइन स्क्वायर थीटा माइनस उन्नीस कॉस स्क्वायर थीटा की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। सबसे पहले इसको अच्छे से लिख लीजिए, माइनस ग्यारह को ब्रैकेट में लिखिए sine square theta plus minus उन्नीस को ब्रैकेट में लिखिए कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो बताइए माइनस ग्यारह माइनस उन्नीस में कौन बड़ा है, आपको पता है माइनस में जो छोटा होता है वही बड़ा होता है, इसका मतलब कौन बड़ा है, माइनस ग्यारह बड़ा है, ठीक है। अगर माइनस ग्यारह बड़ा है इसका मतलब मैक्सिमम हो गई माइनस ग्यारह, मिनिमम हो गई माइनस उन्नीस, ठीक है। तो सेकंड टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना है समझ में आ गया, ठीक है। बस आपको ये देखना है कि क्या a sine square theta plus b cos square theta type का है, अगर है तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि जिसका कोफिशिएंट बड़ा वो बड़ा, जो छोटा वो छोटा, ठीक है। अगर ए बड़ा तो मैक्सिमम में मिनिमम बी, अगर बी बड़ा तो मैक्सिमम बी मिनिमम ए, ठीक है। इसी तरह अगले टाइप के क्वेश्चन देखिए कैसे आते हैं मैक्सिमम मिनिमम में, ठीक है। मैक्सिमम मिनिमम में अगले टाइप के क्वेश्चन इस तरह से आते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है a sec square theta plus b tan square theta, ठीक है। अब जब भी इस टाइप का एक्सप्रेशन आएगा कभी भी इसकी मैक्सिमम वैल्यू आपसे नहीं पूछी जाएगी, हमेशा कौन सी वैल्यू पूछी जाएगी, मिनिमम, ठीक है। तो अगर a sec square theta plus b tan square theta type का एक्सप्रेशन है, अब ये सारे एक्सप्रेशन आपको याद होने चाहिए बेटा, ठीक है, क्योंकि अगर ये सारे एक्सप्रेशन नहीं याद है तो फिर क्वेश्चन करना थोड़ा सा आपके theta plus b tan square theta type का एक्सप्रेशन है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, ठीक है।
यहाँ पे बस आपको ये देखना है कि सेक स्क्वायर थीटा का गुणांक क्या है, ठीक है। जो सेक स्क्वायर थीटा का कोफिशिएंट होगा वही मिनिमम होगा, और हमेशा जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो हमेशा सेक स्क्वायर थीटा का कोफिशिएंट ही छोटा रहता है, ठीक है। तो जो सेक स्क्वायर थीटा का कोफिशिएंट है वही क्या होगा, छोटा। जैसे इसमें हमसे पूछा जाए a sec square theta plus b tan square theta की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, तो मैं कहूँगा ए होगी। क्लियर है, ठीक है। चलिए इसी के ऊपर अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि यहाँ पहला क्वेश्चन है, क्या है, कह रहा है tan square theta plus fifteen tan sec square theta plus fifteen tan square theta की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब इसमें देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पे बताइए, हमने अभी अभी बताया कि जब भी a sec square theta plus b tan square theta type का एक्सप्रेशन दिखेगा तो जो सेक स्क्वायर थीटा का गुणांक होगा वही क्या होगा, मिनिमम। तो मिनिमम क्या हो गया, दस, ठीक है। इसी तरह eighteen sec square theta plus thirty nine tan square theta का मिनिमम वैल्यू क्या होगा, एटीन होगा। क्यों? क्योंकि सेक स्क्वायर थीटा का ऑप्शन क्या है, एटीन, ठीक है। तो थर्ड टाइप का आपको समझ में आ गया, ठीक है। फर्स्ट टाइप में मैंने क्या बताया, वही चार्ट के ऊपर सारे क्वेश्चन है। सेकंड टाइप में a sine square theta plus b cos square theta बताया, तो उसमें क्या बताया, जो छोटा वो छोटा, जो बड़ा वो बड़ा, ठीक है। थर्ड टाइप में क्या बताया, a sec square theta plus b tan square theta, इसमें क्या होता है कि जो सेक स्क्वायर थीटा का कोफिशिएंट होता है वही मिनिमम होता है, ठीक है। इसी तरह के एक और टाइप डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। कभी भी आज के बाद से आपको a sine theta plus b cos theta type का एक्सप्रेशन दिख जाए, कैसा दिख जाए, a sine theta plus b cos theta type का एक्सप्रेशन दिख जाए। अब यहाँ साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर नहीं है, बस a sine theta b cos theta है, ठीक है। तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू भी पूछी जाएगी और मिनिमम भी, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, प्लस अंडर रूट इसका साइन का गुणांक मतलब ए स्क्वायर, कॉस का गुणांक मतलब b square, plus under root a square plus minimum में माइनस साइन रख जाएगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि कभी भी a sine theta plus b cos theta type का एक्सप्रेशन है तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, plus under root a square plus b square, और मिनिमम क्या होगी, minus under root a square plus b square, ठीक है। चलिए अब इसके ऊपर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जैसा कि पहला क्वेश्चन है, कह रहा है find maximum minimum value of eight sine theta plus fifteen cos theta, ठीक है। अब बताइए a sine theta plus b cos theta type का एक्सप्रेशन है तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, plus under root a square मतलब आठ का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर, तो आठ का स्क्वायर चौंसठ, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस चौंसठ जुड़ा दो सौ नवासी, मतलब कितनी हो गई, प्लस सत्रह, ठीक है। मिनिमम क्या होगी, माइनस आठ का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर चौंसठ, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो सौ उनासी क्या हो गई, माइनस सत्रह, ठीक है। तो मैक्सिमम हो गई प्लस सत्रह और मिनिमम हो गई माइनस सत्रह, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं आइए।
कह रहा है find maximum and minimum value of twenty seven to the power sine theta, ये डॉट का मतलब बेटा इंटू है, ठीक है, into twenty eighty one to the power cos theta, ठीक है, इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू हमको बतानी है, ठीक है। तो बताइए सत्ताईस और इक्यासी को मैं थ्री की पावर में चेंज कर सकता हूँ, तो आइए सबसे पहले इन दोनों का बेस सेम कर लें, ठीक है। तो इसको थ्री की पावर थ्री लिख सकता हूँ की पावर साइन थीटा, इसको थ्री की पावर फोर की पावर कॉस थीटा, ठीक है। यहाँ क्या हो गया, थ्री की power, power to the power का मल्टीप्लिकेशन होता है, तो थ्री की पावर थ्री साइन थीटा और थ्री की पावर फोर कॉस थीटा, दोनों का बेस सेम है, बीच में इंटू का साइन है, तो पावर भी क्या होंगी, ऐड हो जाएंगी। तो क्या हो गया, थ्री की power three sine theta plus four cos theta, ठीक है। अब बताइए ए, ये A sine theta plus B cos theta जैसा एक्सप्रेशन नहीं दिख रहा है, ठीक है। अगर ये A sine theta plus B cos theta जैसा एक्सप्रेशन दिख रहा है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसकी मैक्सिमम वैल्यू थ्री की power under root A square मतलब तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, ठीक है, पाँच, और मिनिमम क्या होगी, बस आगे क्या लगा दो, माइनस साइन, मतलब तीन की पावर माइनस पाँच, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, अगर आपको ये क्वेश्चन एक बार आप नहीं करे रहेंगे तो फिर क्वेश्चन करने में दिक्कत होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी थोड़ा सा ठीक क्वेश्चन है, आइए देखते हैं, ठीक है। कह रहा five cos theta plus three cos theta plus pi by three plus three की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब यहाँ फाइव कॉस थीटा तो है ये प्लस थ्री, यहाँ पे कॉस ए प्लस बी जैसा नहीं दिख रहा है। अच्छा बताइए, कॉस ए प्लस बी का मैंने फॉर्मूला आपको बता रखा है, क्या फॉर्मूला होता है, cos A into cos B minus sine A into sine B. तो उसी फॉर्मूले से मैंने इसको ओपन कर लिया, cos A cos B minus sine A sine B से मैंने इसको क्या कर लिया, ओपन कर लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसके बाद यहाँ फाइव कॉस थीटा है तो ये थ्री कॉस थीटा है, ये पाई की वैल्यू होती है one eighty, one eighty upon three sixty, one eighty upon three sixty, ठीक है, प्लस थ्री, ठीक है। फाइव कॉस थीटा आता है plus three cos theta, cos sixty की value one by two, sine theta होता है साइन सिक्सटी की value root three by two plus three, ठीक है। फाइव कॉस थीटा तो है ही है, यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो three cos theta by two, यहाँ पे क्या हो जाएगा minus three root three sine theta by two और प्लस थ्री, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब मैं इसको ऐड करूँगा, इसको ऐड करूँगा तो यहाँ एलसीएम लूँगा तो पाँच दूना दस, दस तीन तेरह, तेरह बटे दो कॉस थीटा, यहाँ minus three root three by two sine theta और प्लस थ्री, ठीक है। अब बताइए यहाँ से लेकर यहाँ तक A cos theta plus B sine theta जैसा दिख रहा है, ठीक है। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं, क्या होगी, plus under root A square, मतलब तेरह बटे दो का स्क्वायर प्लस माइनस बाहर लिख लीजिए, ठीक है। तो एक साथ ही वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस अंडर रूट तेरह बटे दो का square plus three root three root three by two का होल स्क्वायर और प्लस थ्री, ठीक है। तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, दो का स्क्वायर चार, थ्री रूट थ्री का स्क्वायर।
तीन अंडर रूट चार की वैल्यू दो, चौदह बटे दो सात आ गया, मतलब प्लस माइनस सात और प्लस तीन आ गया, ठीक है। अगर मैक्सिमम निकालनी है तो एक बार सात के साथ प्लस साइन ले लो, ठीक है। जब सात के साथ प्लस साइन लेंगे तो सात तीन क्या हो गया दस। मिनिमम निकालनी है तो सात के साथ माइनस साइन ले लो तो माइनस सात प्लस तीन क्या हो गया माइनस चार, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मैक्सिमम वैल्यू आ गया प्लस दस, मिनिमम आ गया माइनस चार, ठीक है। बस इसमें थोड़ा सा एक चीज़ अच्छी थी क्या कि यहाँ पे जो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा है, अगर ये फॉर्मूला आप नहीं लगाओगे तो फिर ये क्वेश्चन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है ten cos square x plus six sine x cos x plus two sine square x की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब इस क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन आपको एक बार कहने पड़ेंगे, किसी को बताना पड़ेगा, तभी ये सारे क्वेश्चन आपसे हो पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देख रहा हूँ टू साइन स्क्वायर एक्स है और यहाँ पे टेन कॉस स्क्वायर एक्स है, ठीक है। तो इस टेन कॉस स्क्वायर एक्स से एक टू कॉस स्क्वायर एक्स निकाल के इसको दे सकते हैं, ठीक है। क्यों दे देंगे, क्योंकि जब टू कॉस स्क्वायर एक्स इसको दे देंगे तो टू कॉमन आ जाएगा और sine square x plus cos square x जैसा बन जाएगा। समझ बात आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। कहने का मतलब ये मैं थोड़ा सा चीज़ों को सिंप्लीफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ टेन में से टू कॉस स्क्वायर एक्स निकाला और इसको दे दिया, ठीक है। तो ये टेन में से टू निकाला तो ये eight cos square x plus six sine x cos x plus two common लिया sine square x plus cos square x, ठीक है। और sine square x plus cos square x होता है वन, तो दो एक कम क्या हो गया दो, ठीक है। तो क्या बचा eight cos square x plus six sine x cos x, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, अब इसके बाद चीज़ें अगर आपको आपने नहीं देखा होगा कभी तो आपको ये चीज़ें नहीं समझ में आएंगी, ठीक है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अपना काम बनाने की कोशिश की है। कैसे, मुझे ये पता था, अब आपको भी ये पता होना चाहिए क्या कि साइन टू एक्स का फार्मूला, साइन टू एक्स का फार्मूला क्या होता है two sine x cos x. मैंने ये जो साइन एक्स कॉस एक्स लिखा है ना, इसी से पहचाना है कि यहाँ साइन छः, तो दो को छः बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे, तीन से। अगर इधर तीन से तो इधर भी तीन से, तो six sine x cos x के वैल्यू क्या आ गई, थ्री साइन टू एक्स आ गई, ठीक है। इसी तरह यहाँ कॉस स्क्वायर एक्स है। अब यहाँ एट कॉस स्क्वायर एक्स देख के मुझे तुरंत याद फॉर्मूला आ गया कौन सा, two cos square x minus one, क्योंकि कॉस टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two cos square x minus one, ठीक है। तो कॉस टू एक्स का formula two cos square x minus one होता है, लेकिन यहाँ टू कॉस स्क्वायर एक्स जबकि यहाँ क्या एट है, तो आठ, दो को आठ बनाने किससे गुणा करो, चार से, तो अगर इधर चार से तो इधर भी चार से, तो इधर भी चार से, ठीक है। तो यहाँ एट कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या आ गई, four cos two x plus four आएगा, ब्रैकेट कॉमन लोगे तो four cos two x plus one हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने एट कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या रख ली, four cos two x plus four, यहाँ six sine x cos x की वैल्यू क्या रख ली, थ्री साइन टू एक्स और प्लस टू, क्लियर है, ठीक है।
अब इसके बाद मैंने क्या किया, इसके बाद मैंने देखिए क्या किया, यहाँ पे three sine two x plus four cos two x को एक पास लिख लिया और चार दो कितना हो गया छः। अब बताइए यहाँ a sine x plus b cos x जैसा दिख रहा है, ठीक है। अब कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ साइन एक्स कहाँ दिख रहा है, यहाँ तो टू एक्स टू एक्स दिख रहा है। बेटा एक बात ध्यान रखना है, ठीक है, साइन का जो एंगल हो वो बस सेम होना चाहिए, चाहे यहाँ टू एक्स टू एक्स हो, चाहे यहाँ थ्री एक्स थ्री एक्स हो, चाहे फोर एक्स फोर एक्स, चाहे एन एक्स एन एक्स हो, कुछ भी हो, ठीक है। फॉर्मूला आप लगा सकते हो कौन सा, a sine theta plus b cos theta, बस एंगल सेम होने चाहिए, चाहे टू एक्स हो, चाहे थ्री एक्स हो, चाहे फोर एक्स हो, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे three a sine theta plus b cos theta का फिर फॉर्मूला लगा दिया, क्या, प्लस माइनस अंडर रूट तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर और प्लस छः ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो प्लस माइनस इसका पच्चीस हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, सोलह नौ पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ प्लस माइनस पाँच प्लस छः, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, छः पाँच ग्यारह, और मिनिमम क्या होगी, माइनस पाँच प्लस छः मतलब वन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन मैक्सिमम मिनिमा का पार्ट है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इसमें और भी एक दो वीडियोस मैं बनाऊंगा तब जाके ये कंप्लीट होगा, ठीक है। इसलिए ये जितना मैंने पढ़ाया उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप बुक से लगाइएगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन हो जाएंगे। उसके अलावा जो नहीं पढ़ाया वो मैं कल परसों की वीडियो में आगे चल के पढ़ा दूंगा, ठीक है। उसके अलावा आप लोग पढ़ते रहिए, घर में रहिए और अच्छे से रहिए, ठीक है। और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, क्योंकि पढ़ाई करेंगे, क्योंकि कभी ना कभी लॉकडाउन खुलेगा, कभी ना कभी फिर से पढ़ाई शुरू होगी, कभी ना कभी फिर से एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। तो जब एग्ज़ाम होंगे, अगर आप अभी से प्रिपेयर अपने आप को किए रहेंगे तो फिर आगे चल के आपको आसानी रहेगी, ठीक है। लेकिन घर में बैठ के अगर आप कुछ भी नहीं करेंगे, केवल आप अपने घर के कामों में लगे रहेंगे या घूमने टहलने या इधर उधर अपना मोबाइल में लगे रहेंगे, तो फिर जब लॉकडाउन खुलेगा तो फिर जब पढ़ाई शुरू होगी तो आपका मन फिर पढ़ने में ज़रा सा भी नहीं लगेगा, ठीक है। तो अगर आपको अपना फ्यूचर सिक्योर करना है तो अभी भी जो टाइम आपको मिला हुआ है वो घर में पढ़ते रहिए, ठीक है। Okay, thank you so much.